बाई अगर तुम सच में तगड़े मुवी फैन और ये फील करते हो कि तुमारे लिए quality content कम पढ़ जाता है तो फिर इसका जवाब है Netflix क्योंकि यहाँ पर हर हफते हर महीने इतना सारा content release होता है कि उसको देखना तो दूर उसका नाम याद रखना भी मुश्किल लेकिन हमें तो सिर्फ इस countless content में से एकडम बवाल entertainer सी देखनी है और इस वीडियो में वही मिलेंगी 7 record-breaking and most-watched Netflix movies of 2024 इस साल worldwide trending और सबसे popular रही 100% quality movies इस वीडियो में cover करेंगे तो सच में मार्च से लेकर जून 2024 के बीच कौन सी मूवीज ने Netflix पर सच में बवाल मचाया है आई ये वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं नमबर साथ पर एक absurdly comedic film है जो हमें कुछ real चीजों को लेकर एक hyper fictional story दिखाती है जिसमें आपको fun, comedy, legends and breakfast wars देखने को मिलेंगी और ये Netflix पर recently काफी popular रही है April 2024 में release हुई Unfrosted हमें लेकर जाती है 1960s में जब सारी की सारी breakfast food companies अपने famous products बनाने की कोशिश कर रही थे अब वैसे तो ये description इस film को justice नहीं दे पाता है क्योंकि इस film का genre इसकी story से काफी ज़ादा important है और इस statement का मतलब आपको ये film देखने के बाद ही समझाएगा Unfrosted एक brilliant fun to watch film है लेकिन इस film में बहुत सारी mistakes भी हैं अब वो चाहिए इसकी pacing में हो या फिर इसकी story में इसके लिए आप इस film को एक story के तरह नहीं बलकि एक experience की तरह देखो ज़ादा मजा आएगा और शायद Netflix की audience ने भी यही किया है इसी वज़े से Unfrosted को इसकी release के first three weeks में ही 18.4 million views मिले जिससे ये 2024 के second quarter की 7th most watched Netflix film बन गई Netflix पर ये हिंदी में available है नमबर 6 पर एक family friendly animated film है जो छोटे बच्चों की mainly लड़कियों की सबसे बड़ी fantasy Unicorn को दिखाती है May 2024 में release हुई film Thelma the Unicorn हमें एक interesting story दिखाती है एक pony की जो एक famous singer बनना चाहती है लेकिन उसके looks की वज़े से वो आगे नहीं बढ़ पाती जब एक दिन उसके looks गलती से एक unicorn की तरह हो जाते है तब उसे वो fame मिलता है जो उसे हमेशा से चाहिए था लेकिन क्या ये newfound popularity उसके अंदर की humanity को बदल देगी या वो fame पीछे छोड़ देगी यही इस film का central question है देखो ये film kids के लिए बनी film है लेकिन इसमें काफी adult themes भी है जो हमें self worth और self love जैसी चीजें सिखाने की कोशिश करती है और शायद इसलिए इस film को release के बाद first three weeks में ही total 23.6 million views मिले है जो इसे 2024 के second quarter की sixth most watched film बनाते है तो इस film को तुम पूरी family के साथ kids के साथ बैट कर Hindi तमिल तेल को किसी भी language में enjoy कर सकते हो नंबर पांच पर भाईया इस साल की one of the best film है जो हमें एक funny true story दिखाती है कुछ fictional elements के साथ जो उस funny story को एक dark and romantic turn भी दे देते हैं जून 2024 में रिलीज हुई film hitman भाई ये कहानी है एक professor की जो police के लिए एक fake hitman की तरह काम करने लग जाता है लेकिन जब उसे एक beautiful woman मिलती है जो अपने abusive husband को मरवाना चाती है तब उसकी story एक interesting, funny, romantic और thrilling turn ले लेती है अब देखो hitman absolutely एक perfect film है जो आपको हसाएगी भी और अंदर से थोड़ा बहुत uncomfortable भी कभी-कभी feel करवाएगी लेकिन at the end of the day इस film को इतना brilliant बनाया है इसके दोनो lead stars ने और उनकी on screen chemistry ने तो ये सारा का सारा fun एक साथ, एक जगे देखने का एक अलग ही मज़ा है तो फिर इस film को बिलकुल भी miss मत करना अपनी must entertainment value के दम पर ये film Netflix पर चागई है और 29.8 million Netflix users ने इसे stream किया है जो इसे 2024 के second quarter की fifth most watched Netflix film बनाता है ये must watch film Netflix पर हिंदी, तमील, तेल को सभी languages में available है नमबर च्यार पर फिर से एक kids film है जो live action और animated के hybrid version की तरह काम करती है क्योंकि इस film में आपको real people के साथ साथ animated characters भी देखने को मिलेंगे April 2024 में release हुई film Woody Woodpacker Goes to the Camp यहां में Woody की कहानी दिखाती है जिसे उसकी हरकतों की वज़े से forest से निकाल दिया जाता है लेकिन उसे एक camp में अपना नया घर मिल जाता है और जब उस camp पर खत्रा आता है ना तब Woody उस खत्रे को अपने fun loving attitude के साथ destroy करने की कोशिश करता है भाई यह film में kids animated series पर based है और यह film mainly kids के लिए ही बनाई गई है तो इसमें आपको बहुत सारी slapstick comedy और childish gags देखने को मिलेंगे जो adults के लिए थोड़ा tiring feel हो सकते है अब एक audience segment पर focus करके भी यह film बहुत popular हुई है और release के बाद first three weeks में 39.8 million views इसे मिले है तो इस viewership number के साथ यह 2024 में Netflix की fourth most watched film रही है यह most watched film Netflix पर Hindi, Tamil, Telugu सभी languages में available है नमबर तीन पर एक बहुत ही expensive film के expensive sequel है जो Snyder fan के लिए बहुत ही बड़ी disappointment रही है क्योंकि मैं बात कर रहा हूँ Jack Snyder की Rebel Moon film franchise के second part की जो April 2024 में release हुआ है अब fans चाहे इस sequel से खुश हो या ना हो लेकिन फिर भी Netflix पर इसे बहुत जादा popularity मिली है तो इस sequel Snyder की इस half-baked epic sci-fi story का end दिखाती है वो भी एक बहुत ही epic और expensive war के साथ जो कुछ moments के लिए ही entertaining लगती है अगर अभी तक आपने Rebel Moon का कोई भी पार्ट नहीं देखा है न तो भाई बहुत सही है तुम लोग अभी भी बचे हुए हो और मैं कहता हूँ कि इससे दूरी रहो इवन छपत ले लो कि मैं कभी भी गलती से भी नेट्फिक्स पर जाकर Rebel Moon पर क्लिक करने की गलती नहीं करूँगा क्योंकि ये गलती 46.2 मिलियन लोग पहले ही कर चुके है इतनी जादा viewership के साथ Rebel Moon Part 2 डिजर्व ना करते हुए भी 2024 के Second Quarter की Third Most Watched Netflix फिल्म बन गई है और ये तो कुछ नहीं है इसके First Part को इससे भी जादा Views मिलेते है नमबर दो पर एक Average सी Romantic Comedy फिल्म है जो आपको कितना पसंद आएगी ये Depend करेगा आपके Movie Watching टेस्ट पर अगर आपको Action Thriller पसंद है तो फिर हो सकता है कि ये फिल्म आपको Boring लगे लेकिन अगर आपको Romantic Comedy पसंद है तो फिर ये फिल्म आपको पसंद आ सकती है क्योंकि इस फिल्म में एक अच्छी Romantic Comedy का हर एक Factor मिलता है May 2024 में रिलीज हुई फिल्म Mother of the Bride इसमें हम एक Successful Older Women की कहानी देखते हैं इसे अपनी बेटी की Bombshell Wedding का Invite शौक कर देता है और जब वो वेडिंग पर पहुँचती है तब उसे एक और बड़ा शौक मिलता है क्योंकि जिस लड़के से उसकी बेटी की शादी हो रही है उस लड़के का बाप हमारी Heroine का Axe निकलता है अब देखो ये एक average फिल्म है और इसको criticize करना एक tiring काम है क्योंकि ऐसे फिल्म सिर्फ Rom-Com फैंस को ही पसंद आती है और उनके लिए ही ये फिल्म काफी अच्छी है लेकिन फिर भी ना जाने कैसे रिलीज होने के बाद first three weeks में ही इसे 61.4 million views मिले है जो ये इशारा करते हैं कि नेट्फिक्स पर बहुत सारे Rom-Com movie fans हैं जिनोंने इस फिल्म को 2024 के second quarter की second most watched film बना दिया है नेट्फिक्स पर ये फिल्म हिंदी तमिल तेलकू सभी languages में अविलेबल है नमबर एक पर है 2024 के second quarter की most watched Netflix फिल्म जो इस साल की सबसे घटिया sci-fi फिल्म भी है अब ये घटिया फिल्म है लेकिन फिर भी Netflix पर इसको इतने अच्छे views मिले हैं कि ना चाहते हुए भी इसको list में रखना पड़ा May 2024 में रिलीज हुई फिल्म Atlas ये हमें एक data analyst की कहानी दिखाती है जो AI पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं करता है लेकिन कुछ events उसे एक ऐसी situation में लेकर जाते हैं जहां पर उसे अपनी जान बचाने के लिए भी AI पर trust करना पड़ेगा अब अगर आप चाहो तो Atlas को देख सकते हो लेकिन अगर मेरी मानो तो इस फिल्म को totally ignore करना चाहिए और अगर अब तक आपने Dune 2 नहीं देखी है तो जाकर इस sci-fi फिल्म को देखो मज़ा आ जाएगा अब चाहे मैं इसकी कितनी भी बुराई कर लो लेकिन इस fact को ignore तो नहीं किया जा सकता कि Atlas को बिना अच्छी story और performance के भी एकदम record breaking views मिले है रिलीज के बाद first three weeks में ही total 68.7 million Netflix users ने इसे देखा है जो इसे 2024 की most watched Netflix film मना देता है अब जिसने भी इसे देखा है उन पर मैं कोई comment नहीं करूँगा बस इतना कहूँगा कि आप लोग इससे बच कर रहो तो ये है 2024 की most watched Netflix film जिनोंने इस quarter में सारे viewership record तोड़ कर top trending list में अपनी जगे बनाई है अब इन में से कुछ movies ये position deserve नहीं करती है लेकिन फिर भी official data के हिसाब से list में उन्होंने अपनी जगे बना ही लिए अब इन में से कौन सी movies सच में आपको देखनी चाहिए ये मैं वीडियो में बता चुका हूँ और अगर ऐसा ही trending, record breaking और बवाल content हमेशा enjoy करना है तो चैनल को subscribe कर लो अब जाके मस्त ये movies enjoy करो बस जाने से पहले वीडियो को like करना और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना तो बस आज के लिए इतना ही जल्द मिलेंगे एक और कड़क वीडियो के साथ